जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnline CLASSES में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं डिफेंस के एग्जाम में आने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट 15 general knowledge के क्वेश्चन। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि SSC GD के अंतर्गत आने वाली बीएसएफ, सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, आईटीबीपी या फिर एसएसबी, चाहे आप आर्मी, एयरफोर्स, नेवी की तैयारी कर रहे हैं, आप सभी के लिए ये वीडियो है दोस्तों। तो वीडियो का एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों सबसे पहले चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारा दोस्तों, Khajuraho temple is located in which state of India? Khajuraho मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित हैं? तो दोस्तों खजुराहो के जो मंदिर हैं वो भारत के मध्य प्रदेश राज्य में स्थित हैं। तो ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर वन का एकदम सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, और ये भी दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। Pashupatinath temple is located in, ठीक है, पशुपतिनाथ मंदिर स्थित है। ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो पशुपतिनाथ का दोस्तों जो मंदिर है वो काठमांडू नेपाल में स्थित है, ठीक है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number three. Question number three होगा दोस्तों हमारा, नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित हैं? ठीक है, Neeraj Chopra is related to which sport? तो दोस्तों नीरज चोपड़ा का नाम तो आप जानते ही होंगे, इन्होंने हाल ही में दोस्तों टोक्यो ओलंपिक में जो है वो गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। तो दोस्तों ये हैं जेवलिन से संबंधित, यानी कि भाला फेंक, ठीक है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर, और ये भी दोस्तों ओलंपिक से ही संबंधित क्वेश्चन है। तो how many medals did India get in the Tokyo Olympic? Tokyo Olympic में भारत को कितने पदक मिले? तो दोस्तों टोक्यो ओलंपिक में भारत के लिए एक गोल्ड मेडल, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, भाला फेंक में नीरज चोपड़ा ने लिया था, दो सिल्वर मेडल और चार ब्रॉन्ज मेडल मिले थे। तो एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज, यानी कि भारत के लिए टोक्यो ओलंपिक में टोटल जो मेडल मिले थे वो मिले थे दोस्तों सेवन मेडल, ठीक है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फाइव। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कल से आप लोगों ने मेरी काफ़ी बात मानी है, आप सभी ने दोस्तों जो है अपना स्कोर हमें लास्ट में कमेंट करके बताया है कि पंद्रह क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही थे। तो ये जो प्रोसेस है आपको कंटिन्यू फॉलो करना है दोस्तों। जो भी वीडियो आप देखते हैं वीडियो के एंड में आपको बताना है कि पंद्रह में से आपके कितने क्वेश्चन जो हैं वो सही थे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, who is the current national security adviser, यानी कि एनएसए। एनएसए की फुल फॉर्म भी दोस्तों आपके एग्जाम में आ सकती है। तो फुल फॉर्म होती है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। और यहाँ पर क्वेश्चन है कि वर्तमान में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है, ठीक है, यानी कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर इस समय भारत के कौन है।
तो दोस्तों इस समय जो भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं उनका नाम है अजीत डोभाल। ठीक है, तो option A question number five का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा question number six, most important question है दोस्तों, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो दोस्तों जय जवान जय किसान का नारा दिया था लाल बहादुर शास्त्री ने। ठीक है, तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, question number seven. Question number seven है दोस्तों स्पोर्ट्स से, which team won the first edition of Indian Premier League. ठीक है, यानी कि आईपीएल का जो पहला मुकाबला था, पहला संस्करण का जो फाइनल था वो किसने जीता था? ठीक है, इंडियन प्रीमियर लीग का पहला संस्करण किस टीम ने जीता? तो दोस्तों आईपीएल का जो पहला संस्करण था उसको जीता था राजस्थान रॉयल्स ने। ठीक है, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट, आठ नंबर क्वेश्चन है हमारा, which is the boundary line between India and Pakistan. Bharat और पाकिस्तान के बीच कौन सी सीमा रेखा है? तो दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा है रेड क्लिफ। ठीक है, अब अगर दोस्तों आपका क्वेश्चन आता है कि भारत और चाइना यानी कि भारत और चीन के बीच में कौन सी सीमा रेखा है, तो वो है दोस्तों मैकमोहन। ठीक है, अगर चाइना से पूछा जाए तो मैकमोहन और पाकिस्तान से पूछा जाए तो रेड क्लिफ। तो यहाँ पर दोस्तों पाकिस्तान से और भारत के बीच की जो है वो सीमा रेखा पूछी गई है, तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका रेड क्लिफ रेखा बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी, आपके एग्जाम में आता रहता है ये भी। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, सीमांत गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? Who is known as frontier Gandhi. तो दोस्तों खान अब्दुल गफ्फार खान के लिए जो है वो सीमांत गांधी के रूप में जाना जाता है। तो ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर नाइन का एकदम सही आंसर होगा। ठीक है, खान अब्दुल गफ्फार खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा question number ten. Question number दस है, blood group were discovered by. ठीक है, रक्त समूह की खोज किसके द्वारा की गई? तो रक्त समूह की खोज की गई थी दोस्तों कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, और कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Which is the largest producer of coffee in the world. ठीक है, यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई दोस्तों, which is the largest producer of coffee in the world. ठीक है, तो कौन सी कंट्री जो वर्ल्ड में लार्जेस्ट कॉफ़ी उत्पादन करती है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है दोस्तों ऑप्शन ए ब्राजील। ठीक है, चलिए अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर है, the largest irrigation canal in India is. तो दोस्तों इंदिरा गांधी नहर जो है वो भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर है। तो ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर बारह का करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है और रिपीटेबल क्वेश्चन इसको हम कह सकते हैं, इसमें कोई भी दोस्तों डाउट नहीं होगा कि ये आपके एग्जाम में बार बार रिपीट होता है। Where is Humayun tomb located? Humayun का मकबरा कहाँ स्थित है? तो हुमायूं का मकबरा है दोस्तों कहाँ पर? दिल्ली में। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, और ये क्वेश्चन आपको देखने में लग सकता है कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैंने आपके लिए इंडियन आर्मी के काफ़ी ज़्यादा जो है वो पेपर्स करा चुका हूँ और काफ़ी पेपर्स में मैंने इस क्वेश्चन को रिपीट होते हुए देखा है। रानी की वाव कहाँ स्थित है? ठीक है, तो रानी की वाव कहाँ पर स्थित है दोस्तों? गुजरात में। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 15। तो क्वेश्चन नंबर 15 है दोस्तों हमारा, When was the Kargil war fought between India and Pakistan? तो कारगिल वॉर किसके बीच में हुई थी? इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुई थी, आप सभी जानते हैं। तो आपको इस क्वेश्चन में बताना है कि कारगिल वॉर जो हुई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, वो कब लड़ी गई थी? तो कारगिल वॉर लड़ी गई थी दोस्तों 1999 यानी कि 1999 में। अब दोस्तों आपको बता दें 1999, 1965 और 1971 ऑप्शन ए बी सी जो हैं ये तीनों लड़ाइयाँ भारत ने पाकिस्तान के साथ में लड़ चुका है। अभी आया ऑप्शन डी 1962, तो 1962 की लड़ाई हुई थी दोस्तों भारत और चीन के बीच में। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे होंगे और आपके एग्जाम के लिए तो इम्पोर्टेंट हैं ही। तो इस वीडियो की पीडीएफ फाइल भी आप बिल्कुल आसानी से दोस्तों डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।